Hey guys, आप देख रहे हैं Bollywood Talk और Bollywood Talk फटाफट निउस के एक और एपिसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और इस वीडियो में मेरे पास आपके लिए काफी सारी नई और इंटरस्टिंग निउस हैं तो चलिए शिरू करते हैं चलिए पहली निउस पे बढ़ते हैं दोस्तो आपको मिनीशा लांबा एक्टरेस तो याद ही होंगी जो के काफी सारी फिल्मों में नजर आई हैं और दोस्तो अब वो पहली बार टीवी पर अपना डेब्यू करने जा रही है और वो नजर आएंगी सब टीवी के शो तेनाली रामा में और जो के विशकन्या का केरेक्टर प्ले करेंगी तो दोस्तो जो दूसरी खबर आ रही है वो आ रही है स्टार प्लस के शो ये है मोहबते से रिलेटिट तो न्यूज ये है कि जैसा कि आपको पता होगा कि रमन की शादी होने वाली है महीका के साथ लेकिन खबर ऐसी आ रही है कि रमन महीका से नहीं बलकि दोबारा से इशीता से ही शादी करेगा और मंडप में दुलहन को चेंज कर दिया जाएगा कुछ ऐसा होने वाला है इस शो में और दोस्तो तीसरी खबर आ रही है प्रिया वरियर की तरफ से जिहां दोस्तो वाइरल गर्ल प्रिया वरियर और प्रिया वरियर ने 3.8 मिलियन से ज़्यादा इंस्टाग्राम फोलोवर्स अचीव कर लिया है और वो इतनी फेमस हो चुकी है कि कई ब्रैंड्स भी उन्हें अब स्पोंसर कर रहे है जैसे के वन प्लस, प्रिंगल्स और अब केरला टूरिजम भी उनके इंस्टाग्राम अकाउंट को स्पोंसर कर रहा है और दोस्तो जो अगली न्यूज है वो काफी इंट्रस्टिंग है क्योंकि सल्मान खान ने 10 कादम सीजन 3 साइन किया है और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ 26 एपिसोड शूट करने के लिए सल्मान खान ने चार्च किया है 78 करोड रूपीज जिहां दोस्तो 78 करोड रूपीज सिर्फ 26 एपिसोड शूट करने के लिए और दोस्तो 10 कादम सीजन 3 शुरू होगा IPL के बाद जून के महीने में और इस बार इसमें खास बात यह होगी कि इसमें celebrities नहीं होगे बलकि सिर्फ और सिर्फ common people ही आएंगे मतलब जनता ही आएगी और दोस्तो इसके बाद जो न्यूज है वो है रोडीज एक्स्ट्रीम का पहला एपिसोड टेलीकास्ट हो चुका है MTV इंडिया पर और दोस्तो इस बाद शो में कुछ बदलाव देखने को मिल रहे हैं जैसे के इस बाद चार गैंग लीडर्स हैं अगर पसंद आएगे तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें और इसी तरह की और भी अप्डेट्स के लिए बोलीवूट टोप को सब्सक्राइब करना ना भूले और वो बैल आइकन भी प्रेस कर देता कि आप आने वाली वीडियो के नॉटिफिकेशन्स पास सकें फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में